हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी के the Umang platform पर। ये आपका वर्दी वाला क्लास का ये आपका तीसरा वीडियो है। जितना भी आपको ये बोर्ड पे क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, ये आपका कहीं ना कहीं आपका हर एग्जाम में ये आपका आया हुआ क्वेश्चन है। और खास करके जो आपका Bihar पुलिस का एग्जाम होने वाला है उसके दृष्टि से आपका बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माना जाएगा। चलिए सबसे पहले देखते हैं कि आपका पहला क्वेश्चन कौन सा है। तो हम बात करते हैं कि पहला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान कहाँ है? तो आपका राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान आपका जो है वो आपका नागपुर में है। आपको इंग्लिश में आप इसको नीरी भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? NEERI, N double E R I. इसका फुल फॉर्म होता है national environment engineering research institute होगा, ठीक है। तो आपको इंग्लिश ध्यान दीजिएगा वहाँ पे कि नीरी कहाँ पे स्थित है। तो नीरी आपका कहाँ है? नागपुर में स्थित है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आप बात करते हैं, सब भारत का सबसे पुराना जल पंछी अभ्यारण्य कहाँ है? ठीक है, जल पंछी जो अभ्यारण्य है वो आपका वेदांथांगल में है, यानी कि वेदांथांगल जो कहाँ पे है वो आपका तमिलनाडु में है, ठीक है, तमिलनाडु तमिलनाडु राज्य में ये पड़ता है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन बात करते हैं, बहमनी राज की स्थापना किसके द्वारा किया गया? का बहमनी राज का स्थापना किसके द्वारा किया गया है? तो जो बहमनी राज का स्थापना जो है वो आपका अलाउद्दीन हसन के द्वारा किया गया था, ठीक है। ये आपका तेरह सौ सैंतालीस में इसका स्थापना किया गया था, यानी कि तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में किया गया था। ये आपका दक्षिण भारत का एक शासक था जिसने बहमनी साम्राज्य का नींव यानी कि स्थापना किया था। इसका एक और नाम है, उसको एग्जाम में आपका ये अलाउद्दीन हसन ना दे करके हसन गंगू भी दे सकता है, ठीक है। इसका एक और नाम है क्या? हसन गंगू, ठीक है। ये आपका तेरह सौ सैंतालीस में इसका स्थापना किया था इस वो इस वंश का। उसके बाद चौथा नंबर क्वेश्चन बात करते हैं, वायु प्रदूषक के जैविक सूचक का कार्य कौन करता है? यानी कि वायु प्रदूषक जो है उसका जैविक सूचक का कार्य आपका करता है लाइकेन। लाइकेन जो है आपका कवक और शैवाल दोनों से मिलकर के बनता है। यानी कि हम सीधे से बात करते हैं कि जो लाइकेन है, जहाँ पे लाइकेन ज़्यादा मात्रा में उगते हैं, ठीक है, वहाँ पे जो हमारा पर्यावरण है वो शुद्ध माना जाता है, वहाँ पे प्रदूषण जो है नगण्य माना जाएगा। और जहाँ पे लाइकेन की मात्रा बहुत कम है वहाँ पे प्रदूषण सबसे ज़्यादा होगा। यानी मेरा कहने का मतलब ये हुआ कि जहाँ पे लाइकेन बहुत कम रहेंगे वहाँ पे ज़्यादा प्रदूषण होगा, यानी कि प्रदूषण वाले जगह पे ये नहीं उगते हैं, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं पांचवा नंबर क्वेश्चन। पांचवा नंबर क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम क्या था? तो स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम आपका था नरेंद्र दत्त, ठीक है। इनका बचपन का नाम नरेंद्र दत्त ही था, लेकिन जो स्वामी विवेकानंद जो नाम था वो जो खेतड़ी के महाराजा थे उनके द्वारा इनका नाम विवेकानंद दिया गया था, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं छठा नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, हिंद स्वराज किताब के लेखक कौन है? हिंद स्वराज ये वन लीनियर क्वेश्चन है, ये आपका एग्जाम में आया हुआ भी है। हिंद स्वराज किताब के लेखक आपके हैं महात्मा गांधी है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं सातवां नंबर क्वेश्चन, बिंदुसार किस वंश का राजा थे? तो जो बिंदुसार हमारे थे वो आपका मौर्य वंश के राजा थे। और मौर्य वंश कहाँ का एक मतलब शासक था, कहाँ का वंश था? ये आपका पाटलिपुत्र का था। इन, इनके जो बिंदुसार थे इनके पिताजी का नाम चंद्रगुप्त मौर्य था और इन्हीं के पुत्र जो थे वो सम्राट अशोक हुए थे। तो ये पाटलिपुत्र से संबंधित है और ये मौर्य वंश से थे। उसके बाद आठवां नंबर क्वेश्चन बात करते हैं, भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं? यानी कि जो हमारा जम्मू कश्मीर उन्नीस सौ उन्नीस में यूटी केंद्र शासित प्रदेश बन गया था, उसके बाद हम बात करेंगे कि भारत में आपका 28 राज्य, ठीक है, 28 राज्य और 8 केंद्र शासित केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है, आपका 8 केंद्र शासित प्रदेश है। यानी कि एक लाइन में बोलेंगे कि भारत में आपका 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं नौवां नंबर क्वेश्चन में, वर्तमान में कुल कर्तव्यों की संख्या कितनी है? यानी कि भारतीय जो संविधान है उसमें टोटल कर्तव्यों की संख्या कितनी है? उसमें आपका टोटल कर्तव्यों की संख्या आपका हो जाएगा ग्यारह, ठीक है, टोटल कर्तव्यों की संख्या हो जाएगा ग्यारह। आपका ग्यारहवां कर्तव्य जो है वो आपका ये जोड़ा गया था कि अपने छः से चौदह वर्ष के जो बच्चे हैं उनको माता पिता या और बहुत ही अभिभावकों को शिक्षा देना अनिवार्य कर दिया गया था, ठीक है। तो ग्यारहवां कर्तव्य वो हो गया था। आपका ये ग्यारहवां कर्तव्य जो जोड़ा गया था ये आपका इसमें ये जोड़ा गया था कि 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे बच्चे हैं उनके माता पिता के द्वारा उनका अनिवार्य शिक्षा देने के लिए बाध्य कर दिया गया था, माने उनको शिक्षा घर पर ही प्राथमिक शिक्षा आपको देना है, ठीक है। और उसके बाद बात करते हैं कि जो हमका हमारा ये कर्तव्य है, मूल कर्तव्य, इस संविधान के भाग चार के क और अनुच्छेद भाग आपका हो जाएगा चार के क और आपका अनुच्छेद इक्यावन का अनुच्छेद इक्यावन का कम ये आपका जोड़ा गया है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं दसवां नंबर क्वेश्चन, टायलर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? जो देखिए ये आपका बीपीएससी में भी ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है, टायलर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? टायलर जो आपका पुरस्कार है वो पर्यावरण के उल्लेखनीय योगदान में ये आपका दिया जाता है। ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। टायलर पुरस्कार ये पर्यावरण के उल्लेखनीय योगदान में आपका दिया जाता है। ये आपका दस क्वेश्चन का सीरीज था। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें।